महिलाओं का अधिकतर समय किचन में बीतता है। उनकी इच्छा होती है कि वह जो भी बनाएं वह स्वाद में बेस्ट हो और सबको बहुत पसंद भी आए। इसके लिए वे अपने कुकिंग स्किल में समय-समय पर कई तरह के बदलाव भी करती रहती हैं। हालांकि कई बार खाना तैयार करते समय कुछ कमियां रह जाती हैं या कुछ गलतियां भी हो जाती हैं। कभी-कभी खाना जल जाता है तो कभी इसमें नमक या मिर्च भी ज़्यादा हो जाता है। ऐसे में हमारी मेहनत पर जैसे पानी फिर जाता है, मगर घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ कुकिंग टिप्स की मदद से आप अपने खाने का स्वाद बरकरार रख सकते हैं और उसे बढ़ा सकते हैं। तो हमारा टिप्स नंबर वन है, जब नमक हो जाए ज़्यादा। जब कई बार खाने में ज़्यादा नमक हो जाता है और इस वजह से इसका स्वाद बिगड़ जाता है, इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने देखा होगा कि हमारी माएँ और दादी नानियाँ ये तरीका अपनाती रही हैं। इसमें गेहूं के आटे की छोटी सी गोली बनाकर सब्जी में कुछ देर के लिए डाल देते हैं। इससे यह आटा सब्जी का सारा नमक सोख लेता है। ये तरीका भी है काम का। इसके अलावा आप एक आलू छीलकर इसके टुकड़े तेज नमक वाली सब्जी में डाल सकते हैं। इसे कुछ देर ऐसे ही पड़ा रहने दें और फिर निकाल दें। ये आलू आपकी सब्जी में नमक सोख लेगा और आपकी सब्जी का स्वाद वैसा ही बना रहेगा। टिप्स नंबर टू, ऐसे करें तीखापन दूर। वहीं कई बार सूखी सब्जी में मिर्च ज़्यादा पड़ जाती है, ऐसे में इसे खाना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए आप थोड़ा सा बेसन भून लें और फिर इस सूखे भुने बेसन को सब्जी में डाल दें। आपकी सब्जी का तीखापन कम हो जाएगा, वहीं इसका जायका भी बना रहेगा। टिप्स नंबर थ्री, सब्जी नहीं पड़ेगी काली। अगर आपके पास सुबह समय की कमी रहती है तो रात में ही गोभी की सब्जी काट कर रख सकते हैं। ये काली ना पड़े इसके लिए इसके टुकड़ों को नमक के पानी में डालकर रखें। इससे अगर गोभी में कीड़े होंगे तो वह भी निकल जाएंगे और वही ये खिली खिली रहेगी, काली नहीं पड़ेगी। टिप्स नंबर फोर, पकौड़े बनेंगे क्रिस्पी। अगर आप पकौड़ों के शौकीन हैं तो ये टिप्स आपके लिए ही है। पकौड़ों का बैटर बनाते समय उसमें थोड़ा चावल का आटा मिला लें तो इससे आपके पकौड़े क्रिस्पी स्वादिष्ट बनेंगे। टिप्स नंबर फाइव, ऐसे बनाएं चावल। चावल तो हमारे घरों में लगभग रोज़ ही बनते हैं। ऐसे में इनको खिले खिले और सफ़ेद बनाए रखने के लिए चावल बनाते समय उसमें थोड़ा सा घी और कुछ बूंदे नींबू के रस की डाल दिया करें। फ़र्क आप खुद देखेंगे। तो आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।